नमस्कार दोस्तों मैं सश्रीश को बाती बारी स्वागत करता हूँ एक बड़ पर से आप समों का इंदिन स्कूल आप नेटवर्क मार्कटिंग के इस ओफीशियल योड़ चानल पे दोस्तों आज का ये वीडियो काफी अधिक इंपोर्टेंट होने माला है कहा जाता है कि invitation and presentation के बाद, ISVAR network marketing में आपको सफल और अमीर बनने का जो आखरी मौका देता है उससे follow up कहते है मिलकुल आपने सही सुना वो आखरी मौका network marketing में आपकी सफलता का, आपकी समर्द्रिका उससे follow up कहा जाता है और जिस किसी ने भी follow up को ignore किया है उसने अपनी औसफलता को sure किया है जिस किसी ने भी network marketing में follow up को ignore किया है उसने अपने failure को sure किया है इसलिए follow up को कभी ignore मत कीजी क्योंकि सारी सम्रद्धी follow up के अंदर है वो करोने रुपे जो आप नेटवुक मार्कटिंग से कमाना चाहतें वो फॉल अप के अंदर है और आज का ये वीडियो आपको फॉल अप के बारे में कुछ ऐसा बताएगा जो अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा फॉल अप का फॉल अप का फॉल अप फॉल अप को फॉल अप से ही सीखेंगे फॉल अप का फॉल अप का फॉल अप फॉल अप करके मैं सारी चीज़े आपको बताने बाला हूँ पूरे अंतक बरे रहेगा काफी काम की ये वीडियो होने बाली है तो आएए सबसे पहले सबसे पहले लीटर पर आते हैं जो है F F का क्या मतलब है? यह Fall Up का Fall Up Formula है तो F का क्या मतलब ही यह समझते है? F का मतलब है Focus on Building Relationship देखिए पहला जो F है वो कहता है Focus on Building Relationship बहुत सारे लोग क्या करते है? Relationship पे फोकस नहीं करते हैं वो सिर्फ Self पे Focus करते हैं देखिए Fall Up का पूरा का पूरा मतलब है Relationship को Build करना अकर Fall Up आप करने जाते हैं और Relationship खड़ाब कर लेते हैं यानि आपको Fall Up आता ही नहीं है आप अभी सेस्ट में बहुत बच्चे हैं अगर आप Fall Up करने जाते हैं और लड़के आ जाते हैं जगड़के आ जाते हैं बहस करके आ जाते हैं यानि आपको Fall Up दही आता Fall Up का Simple सा मतलब है Focus करो कांपे Relationship पे Sales के अंदर देख्वक बाक्टिंग के अंदर वही अंसान बड़ा बनेगा जिसका Relationship बढ़िया होगा अकर Prospect से आपका Relationship बढ़िया नहीं होगा तो वो कभी आपके साथ शिरुवात करें के नहीं, जॉइन नहीं करेंगा और बहुत सारे लोग तो जॉइन की होते हैं वो भी छोड़के निकल जाते हैं कब जब Relationship खराब हो जाता है जब रिष्टे खराब होने लगते हैं ना साथ ये वेवसाय अपने आप खराब होने लगता है क्योंकि Network Marketing का पूरा जो बज़न से पूरी जो तरक्की है, पूरी जो सफलता है, पूरी जो समृद्धी है वो Relationship पे टिकी हुई है इसलिए पहली चीज़ जो आपको अपने दिमाग में लेके जाना है फॉल अप करते वक्त, कि मुझे फोकस करना है कहाँ पे? रिलेशन्शिप पे सिल आए नाए कोई बात नहीं है, जो आरी हो नाखो कोई बात नहीं है लेकिन मैं Relationship बना क्या हूँगा मैं Relationship बड़ी अकर क्या हूँगा अकर आप कुछे किसी से भी मिलवाओगे मैं उससे अच्छा Relationship ज़रूर बना लूँगा तो फॉल अप में पहला आएफ आपको यही सिखाता है कि फोकस करूँ कहाँ पे? Relationship बनाने पे ध्यान दे रहा होगा कि Hidden Doubts क्या है Guests को बहुत सारे Doubts होते है उन Doubts को आपको पहचानना होगा ऑप्जर्ब कर रहा होगा बारीगी से देख रहा होगा चेहरे से भी कई बार पता चल जाता है कि इंसान Doubts में है या Confidence में है और आपको ये पता चलता है कि Doubts क्या है? क्या Doubts हो सकते? Hidden Doubts क्या है? जब आप ये जान जाते हैं तो आपके लिए ये आसान हो जाता है कि आप किसी को जोइन करवा पाए इसलिए आपको ऑप्जर्ब कर रहा है तो एक काम कीजिए न ओपन कर देजिए Hidden Doubts को ओपन कीजिए Open क्यासे करते है? Question पूछके जब आप सही सवाल करना सीख जाते हैं तो आप Hidden Doubts को बाहर निकालना जान जाते हैं तो आपको question कर रहे होंगे जब आप question करते हैं तरहें पर होगा कि लिए आपको पहोप में ना अपने ना सि कहते हैं तो आपको पहचानने होती है कि डाउटस उसकंदर क्या चल रहा है और अगर आप पहचानगे तो बहुत बड़ी अबर ना, open कीचे, question पूछे, क्या doubt से पूछे, हो सकता है business plan ना समझ में आयो, बहुत सारे लोगों को पहली बार business plan देखने के बार कुछ भी समझ में आता, सिर्फ और को कुछ number समझ में आता है, अच्छा कुझे जरूर comment करके बताईएगा, आप में से कितने लोग इस बाग से सहमत है कि पहली बार जब आप business plan देखते हैं, network marketing आपको बहुत कुछ समझ में आता, सिर्फ इतना समझ माता है कि इतने पैसे आ सकते हैं, लेकिन आखिर का बटवारा कैसे हो रहा है, distribution कैसे हो रहा है, पैसा आता कैसे, ये क आपको doubt समझ देखोंगे और अगर आप समझ नहीं पारे, observe नहीं कर पारे, open कर लीजे, question कर लीजे, next, जो later है, that's very important, that is L, L हमें क्या सिकाता है, L कहता है, love to solve problems, love to solve problems, देखें, आप जिस business में हैं, उसे आप selling का business मत कहिए, आप selling के business में नहीं है, आप problem solving के business में है, आप क्य जानते हैं, कोई भी business इस दुरिया में क्यों आया है, क्योंकि वो लोगों की problem को solve करता है, किसी भी business का main purpose होता है, लोगों की problem को solve करना, और आप problem solver है, अब देखें, जब आप problem को solve करना सीख लेते हैं, तो लोग आपके साथ जुढ़ना शिर्व हो जाते हैं, क्योंकि हर इनसान को अपनी problem को solve करने में interest है, वो इस चीज़ में interested नहीं है, कि आपकी company कितनी बढ़ी है, वो इस चीज़ में interested नहीं है, कि आपकी income कितनी आ रही है, लेकिन लोग इस चीज़ में definitely interested हैं, कि उनकी problem solve हो रही है या नहीं हो रही है, अगर वो आपके साथ जुढ़ते हैं अगर वो आपकी कपनी के साथ चुड़ते हैं, अगर वो आपका प्रोडक्ट इस्तिमाल करते हैं, तो उनकी कौन सी प्रॉब्लम दूर हो रही है, देखिए आपको एक चीज़ में हमेशा ध्यान देना होगा, that is problems, और प्रॉब्लम कैसे पता चलती हैं, बात करके, जब आप सुनते हैं, बगुत अच्छे से सुनते हैं, तो आपको उनकी बातों में क्या उनकी जीवन में problem चल रहे हैं, यह पता चलने लगता है, यह सारी चीज़े इस वीडियो में तो मैं आपको बता नहीं सकता, एक चीज़ और कहूंगा, अगर आप network marketing को काफी बारी की से सीखना चाहते हैं, आप चाहते हैं, यह सारी चीज़े कैसे करना है, अगर यह भी आप सीखना चाहते हैं, सीखने में interested है, वाकई तो हमारा network marketing ब्रभास को जोईन कीजी, क्योंकि उस कोस में हमने यह सारी चीज़े डिटेल में बताई हुई है, कि आखिरकार आप कैसे hidden doubts को बाहर न करते हैं, वो लोगों की problem को diagnose नहीं कर पाते हैं, सबस नहीं पाते हैं, लेकिन solution दे रहें, आप problem नहीं जानती हैं और फिर भी solution दे रहें, तो खो सकता है कि जो आप दे रहे हैं, उसको उसके लिए ज़रूरी है ही नहीं, उसका कोई problem solve हो यह नहीं रहा, वो आपके साथ क्य एक चीज़ में आपको ध्यान रखना है कि next appointment fix करके आना है, कई बार एक follow up में closing नहीं आती, एक follow up से जोआ नहीं नहीं आती, तो हमारा पूरा ध्यान इस सीज़ में होना चाहिए कि next जो meeting है वो fix करके आएंगे, इस follow up में अकर हम पूरी बात नहीं कर पा रहें, अगर closing तक नह की पहुच पा रहें, सामने वाला join रहीं कर पा रहा, कोई बात नहीं हम दूसरी meeting fix करके आएंगे, अब ये काम कभी भी guest के ऊपर नहीं छोड़ना होता है, ये आप कभी भी guest के ऊपर मत छोड़िए कि आप बताईए, right, कब आप मिल सकते हो, वो शायद बोलने साथ दिनों क कब आप free होते हैं, यानि एक से दो दिन के अंदर फिर से meeting fix कीशे, क्योंकि follow-up तब तक चलता है, जब तक की जवानी नाजा है, जब तक सामने वाला हा ना कह दे, तब तक सहाब मिलना, मिलना, जुलना चलते रहता है, तो follow-up में एक चीज़ का ध्यान रखना है, look forward to setting, the next appointment अगला appointment आपको set करके निकल ला है, अगली meeting fix करके आपको निकल ला है, next देखे, next है, oh, offer your full support, देखे ये बहुत बड़ी चीज़ है, offer your full support, बहुत सारे लोग नेट्वक मार्कटिंग का बजब्स करते से इंडर ते, पता है क्यों, क्योंकि उनको खुद के ऊपर confidence नहीं होत कि नेटवकर्स सच में, सच में पैसे कमाते हैं, वो सच में करोणे रुपे कमा रहे हैं, ये गाडिया वो भाड़े पे लेकर नहीं चल रहे हैं, ये सच में उनकी गाड़िया हैं, ये जो घर, आज वो जो एक आलिशान घर बना रहे हैं, ये भाड़े करी हैं, उन्होंने स सच में बनाई या खर्दा है एक बात तो क्लियर है लोग जानते तो है कि डेट वक बांकडिंग में पैसे है फुर भी नहीं करना चाहते क्यों एक तो कॉन्फूड़नस नहीं तुम क्या कर सकते हैं हम सिर्फ यह कर सकते ओफर यूर्फुल सपोर्ट उनको अपना सपोर्ट ऑ आपको फुल सपोर्ट दोंगा, मैं आपको सब कुछ सिखाऊंगा, आपको गाइड करूंगा, आपके बिजनस को बिल्ड करूंगा, और तब तक आपका साथ नहीं छोड़ूंगा, जब तक कि आपको भी ये बिजनस करना ना आजा है, या पर जब तक आपकी इंकम 10,000, 20,000, तीजर, बंखली ना हो जाए, कहने का क्या मतलब है, कुछ लोग डरे हुए होते, उनको फुल सपोर्ट दो, और जब आप फुल सपोर्ट देतें किसी को भी तो उसको ऐसा लगता है कि मैं अकेला रही हूँ, मेरे पास एक मैंटर है, मेरे पास एक गाइड करने वाल इंसान है, मेरा साथ देने वाला कोई है, यानि इस बिजनस को मैं कर सकता हूँ, यह बहुत इंपोर्टन है, कई लोग अपना सपोर्ट आफर नहीं कर पाते, इसलिए लोगों को कॉन्फिदेंस नहीं मिल पाता कि वो इस बिजनस को कर पाएंगे, नेक्स्ट, नेक्स्ट जो चीज है, फॉल अप में, टापल्यू, टापल्यू का क्या मतलब है, वेट फॉर दे राइट टाइम, कई वार इंसान हर बड़ा जाता है, एक फॉल अप क्या, अप नहीं होगा, दो फॉल अप क्या, अब तो नहीं करेगा, आप कर क्लूजन निकाल लेते हैं, कि यह करिए गर यह जोरी नहीं कर सकता, महा नेगटिव इंसान है, दुखी आत्मा है, यह कभी जोरी नहीं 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 साथ, वेट फॉर दे राइट टाइम, हो सकता है, अभी उसकी जिदगी में, इस बिजनस को शुरू करने का सहीं वक्त नहीं आया है, बहुत ऐसे लोग होते हैं, छे मेने अपने करेगा, और फिर वो आपको आपके साथ नहीं किया, किसी और के साथ किया, सबज़िएगा, उस समय राइट टाइम नहीं था, टाइमिंग पो पैक्ट नहीं थी, उसके जिदिग में बिजनस की जुरूत नहीं थी, एक्स्ट्रा पैसों की जुरूत नहीं थी, लेकि पैसे चाहिए हर इंसान के जिन्दी में कभी विपत्ती भी आती है अभी नौकरी गई ना बहुत सारे लोग की कोरोना के कारण कई सारे लोग के नौकरिया चले गई बिजनस बंद हो गई दुकाने बंद हो गई लोग लॉस में चले गई कर रहे ना नीटवर्क माग नहीं अ उससे आप याद आएंगे कि नहीं उससे आप याद आएंगे कि आएंगे कब अगर आपने रिलेशन बिल्ड किया है तब अगर आप ने अपना पेसंस लूज नहीं किया है तब अगर आप राइट टाइम का इदजार कर रहे थे तब इसमें क्या होता है कि आप अपने प् दुश्मन नहीं हो गया आप इस बात को समझते आप एक मैचोर नेट्वुक मार्कटर है आप इम आचोर नहीं है कि वाज जिसने जोईन नहीं किया यह दूस्ट नहीं साफ वेट फॉर दे राइट टाइम सही सबय का इंतजार कीजिए वाटसब का इस्तमाल कीजिए टच में बने रहे रहे आने पर आपको याद करेगा और आपके साथ जोईन करेगा अब आते हैं आप फॉलो तो हो गया आप यू का मतलब क्या है अन्प्लाग्द अजन्सी इस वरी इंपॉर्डन अन्प्लाग्द नहीं कर सकते तो फिर वो आपके साथ जोईन नहीं करेगा अजन्सी का क्या मतलब है होता है वाई राइट नाव वाई नॉट लेटर वाई राइट नाव बाद में क्यों नहीं अभी क्यों अभी क्यों शुरू करना चाहिए अभी क्यों शुरूआत कर देनी चाहिए बाद आप इस सवाल का जवाब देते हैं वाइ राइट नाओ अभी क्यों शुरू करें यह अरजंसी को क्रेट करणा है इसके लिए आपके पास कॉछ कारेन होने चाहिए ताकि सामने वाला वाकई अभी शुरू करने के लिए तयार हो इन सारी चीजों को अभी में यहाँ पे detail में नहीं बता पाऊंगा कि urgency कैसे create कर रही हैं लेकिन मैंने आपको बताया कि हमारे course में urgency कैसे create करनी है यह सारी बातों को detail में समझाया क्या है ओके लेकिन यह बहुत यह बॉड़न है मेरा आपको जरू जरूर दे दिया कि why right now इसका जवाब खोजी अभी कियो वह राइट ना है मैं छे मिनी बात क्यों ना करूँ मैं अभी क्यों शीरू कर दूँ उसको समझाईए छे मिनी में कितना बड़ा लॉस दोने वाला है उसको समझाईए क्या क्या हो जाएगा छे मिनी में क्या क्या हो सकते एक साल में इस बात को आपको समझाना होगा पूश देशन को अधि में अच्छेन को जीरेगा आप सच में सफलता को लेके पैशनाइट होंगे पैसों को पैसने नहीं होगे आप काम नहीं कर सकते जॉन कर लेंगे अब काम नहीं करेंगे So push the passion, हर इंसान के दर पैशन है, थोड़ा push करो उनको, थोड़ा push करो, ये कैसे होगा, push कैसे होगा, बता देता हूँ, push होगा दिखा के साथ, imagination करा के, जब आप लोगों की सफलता दिखाते हैं, लोगों की बड़ी-बड़ी गाडिया दिखाते हैं, जब आप लोगों को बड देश यात्रा पे जाया अपने पूरे परिवार के साथ, कैसा लगेगा, पूछो थोड़ा push करो, push करो साब, push करेंगे ना passion को, वो join करेगा, सफलता हर इंसान को चाहिए, अमीरी हर इंसान को चाहिए, फिर दिकतकाब है, passionate नहीं है, पूछो सफलता चाहिए, हाँ, पूछो पूछो, अमीरी चाहिए, हाँ, सो कितारा 12 गंटे, सो कितारा 14 गंटे, यहनी passionate नहीं है, वो join थोड़ा सा जगाना पड़ता है, यही तो कामे लीडर का, यही तो कामे एक नेक वक माक्डर का, कि लोगों के अंदर जो join छुपा हुआ है, जो मरा हुआ है, वो join को जंदा कर हाँ, अमीर बनने के लिए, सफल खोरे के लिए, वो उमीद जगा दे, कि यहां से होगा, जो आस्तक नहीं हुआ, वो यहां से होगा, जो सपने कभी देखेते, भूल गयते, वो यहां से पूरे होंगे, इस चीज़ को, बस यह पूरा फॉर्मॉला रटली चीज, यह फॉल लेने चाहिए, पूरे माइंसेट के साथ चाहिए, कि डेफिनिटली कुछ हो रहा हो, रिलेशन तो बना के आऊंगा, और इतना तो मुझे पता है, कि जिससे रिष्टा अच्छा होगा, वो आज नहीं तो कल मेरे बिजनस में होगा, वो मेरा बिजनस मार्टनर बनेगा, ले गलबाले के बिजनस में होगा, किसी और गंप्री में होगा, किसी और के साथ जॉइन कर लेगा, आप के साथ कभी जॉइन नहीं करेगा, इसलिए पहला ही था ना, फोकस और बेल्डिंग रिले, पूरी चीज़ों को एक बर और देख लीजेगा, अगर ये वीडियो टॉइ टॉप पर जाना चाहते हैं, टॉप अर्दर बरना चाहते हैं, तो जोईन कीजिए हमारा एक रसिदेंशिल एमलम मास्टी वरक्शॉप दो, तीन और चार फरवरी को रामडा आग्राबे, अभी अपने हाली फिलाल बे किया था, अमीजिंग रहा, बहुत अच्छा वीडियो बहुत जल्दी आता हैंगी, बहुत साथ लोग इंतजार कर रहें, आएगी वीडियो, लेकिन अभी फिर से दो, तीन, चार फरवरी को हम करने वाले हैं, धमाकेदार, फिर से एक लीडर्शिप वरक्शॉप, एमलम किस जितने भी लीडर्शिए हुन सब के लिए, आप सच में अगर बहुत अधिक सीखना चाहते हैं, बहुत आगे जाना चाहते हैं, तो इस वरक्शॉप में जरूर आए, एटेंड कीचे, जो नमबर आ रहा है ना, इसक्रीन पर इस पर कॉल कर लीजिए, कोस के लिए, सारी चीजों के लिए, सब कुछ यहां से पता चल ज यह क्योंकि आपका जीतना सुरिश्चित है, थैक्स अलाट चू अलक्यू, थैंक्यू